Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने आपको कुछ सिक्योरिटी टिप्स दी है। आप अपने फ़ोन को कैसे सेफ रख सकते हो, कैसे अनवांटेड डेटा आपके फ़ोन में आने से बचा सकते हो और कैसे जो है अपना डिवाइस, अपना डेटा और अपने पासवर्ड्स, अपने अकाउंट्स, मतलब सब कुछ आप कैसे सिक्योर रख सकते हो, सब चीज़ें आज की इस वीडियो में हमने बताई है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। हालांकि इंपॉर्टेंट वीडियोस को, ऐसी वीडियोस को व्यूज़ कम आते हैं, लेकिन फिर भी हमें ये वीडियो टाइम टू टाइम बनानी ज़रूरी है। बहुत पहले हमने भी ऐसी वीडियोस बनाई भी है और टाइम टू टाइम ये वीडियोस बनानी ज़रूरी भी है, क्योंकि कुछ कंप्लेंट्स आती है, उस कंप्लेंट्स का सोल्यूशन जो है देना होता है और ऐसी प्रॉब्लम्स दूसरों के साथ ना हो, इसीलिए ऐसी वीडियोस बनानी ज़रूरी है। तो वीडियो को जो लोग जानना चाहते हैं एंड तक ज़रूर देखें और एंड में कुछ बातें हमने बताई हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और जो लोग चैनल पर नए आए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर जाके क्लिक कर लीजिए। दृष्टिबाधित लोगों के लिए हज़ार से भी ज़्यादा वीडियोस हमने बनाई है, तो उन वीडियोस को ज़रूर जाके देखें। बहुत सारी इंपॉर्टेंट सी चीज़ें आप लोगों को जानने के लिए, सीखने के लिए मिलेगी, तो वो वीडियो ज़रूर देखें। टेलीग्राम WhatsApp ग्रुप हमारे about page में आप लोग जाके जुड़ सकते हो। हम लोगों की official website tech assistant for blind dot com पर जाकर ज़रूर विजिट करें। वहाँ पर आपको सब्सक्राइबर्स मिलेंगे, गवर्नमेंट रूल मिल जाएंगे, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर मिल जाएगी और रिकॉर्डिंग्स मिल जाएगी आपको वहाँ पर बहुत सारी। तो जाइए वहाँ पर आप ज़रूर विजिट करें। Second channel special talent of blind पर मोबिलिटी से जुड़े हुए व्लॉग्स हम अपलोड करते हैं आप लोगों के लिए। मतलब आप ट्रैवलिंग कैसे कर पाओगे, रास्ता कैसे क्रॉस कर पाओगे, सब चीज़ें वहाँ पर हम अपलोड करते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक है, वो चैनल पर भी आप ज़रूर विजिट करें। और दोस्तों इस वीडियो को सभी के साथ शेयर ज़रूर करें। आज हमारा ध्यान शेयर बटन पे होगा, तो शेयर बटन पे बहुत सारे लोग क्लिक करके वीडियो को शेयर ज़रूर करें। जनता में पावर है, तो आज जनता की पावर देखनी है कितने लोग शेयर बटन पे क्लिक करके वीडियो को शेयर करते हैं। तो मैं हूं आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। और हाँ, जो लोग जानते हैं वो लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। बस कुछ चीज़ हमने कही है एंड में, तो वो चीज़ आप लोगों को जानना ज़रूरी है, तो इसीलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अब यहाँ पर कई सारे लोग हमसे पूछते हैं ना कि मतलब मोबाइल को सेव कैसे रखें या फिर अपने एंड्रॉयड को सेव कैसे रखें, मतलब किस तरह से हम ये सारी चीज़ें हम लोग सेफ रख सकते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर आप, आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। हालांकि कई बार हमने अपने कई वीडियोस में ये सारी चीज़ें बताई है, कई, कई बार इस चीज़ के लिए वीडियोस भी बनाई हैं।
तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ऐप का इंस्टॉल होना, क्योंकि आपके पास अगर Android phone है तो डेफिनेटली ऐप्स तो इंस्टॉल होगी ही। तो ऐप्स अगर आपको इंस्टॉल करनी है तो ट्रस्टेड सोर्सेज से ही आपको ऐप इंस्टॉल करनी है, ठीक है। कहीं से भी जो है ऐप इंस्टॉल नहीं करनी है और कहीं से ऐप इंस्टॉल अपने आप ना हो, इसके लिए आपको ध्यान देना है। अब वो कैसे आप दे पाओगे? सबसे पहले तो ऐप कौन से ट्रस्टेड सोर्सेज से आप डाउनलोड करोगे? तो गूगल प्ले स्टोर है, या फिर जो है ऐप स्टोर है, अगर आप आईफोन यूज़र हो तो ऐप स्टोर है, ठीक है। और अगर आपके पास डिफ़ॉल्ट जो है कोई और अदर आता है, जैसे गेट ऐप्स है या फिर गैलेक्सी स्टोर है, तो इनमें से आप उनके ट्रस्टेड एप्लीकेशन जो आपको नीड है उन चीज़ की, पहले तो ये चेक करना है कि वो एप्लीकेशन प्ले स्टोर में है या फिर आ, मतलब प्ले स्टोर में है या नहीं है। अगर प्ले स्टोर में नहीं है, सिर्फ उसको गैलेक्सी स्टोर या गेट ऐप्स ही दे रहे हैं, तो आपको वहाँ पर चेक करना है कि वो एप्लीकेशन वहाँ पर जो आपको चाहिए और जितने टाइम के लिए चाहिए उतने टाइम के लिए आप उसको डाउनलोड करें और काम होने पर अनइंस्टॉल कर दें, ठीक है। और अनइंस्टॉल करते समय जैसे मैंने हमेशा कहा है कि अगर आप किसी भी जगह पर अपना अकाउंट बनाते हो तो आपको पहले अपना अकाउंट डिलीट या फिर लॉग आउट करना है, डिलीट करना है, उसके बाद उस एप्लीकेशन का कैश क्लियर डेटा सब करना है, उसके बाद उस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करना है। क्यों एप्लीकेशन तो अनइंस्टॉल कर देते हो लेकिन उसके फोल्डर या फिर वो सारी चीज़ें उसमें उस एप्लीकेशन में आपका अकाउंट सब वैसा का वैसा एज इट इज़ बना रहता है। तो इसीलिए आप लोगों को अपना अकाउंट पहले डिलीट करना है, कैश डेटा, मोबाइल डेटा सब, मतलब वो क्लियर डेटा, मोबाइल डेटा नहीं, क्लियर डेटा वो सब बंद करना है, क्लियर करना है और उसके बाद आपको उस एप्लीकेशन को हटाना है, ठीक है। तो ये तो हो गया ट्रस्टेड सोर्सेज से आपको डाउनलोड करना। अब अपने आप जो एप्लीकेशन डाउनलोड ना हो उसके लिए अननोन सोर्सेज अपने फ़ोन में एक सेटिंग होती है, उसको आपको हमेशा बंद करके रखना है। मतलब जिस एप्लीकेशन से आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हो या जिस साइट से एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हो तो वहाँ पर आपको एक अननोन सोर्सेज की परमिशन आती है। मान लीजिए आप WhatsApp से या टेलीग्राम से एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हो, डाउनलोड करते हो तो वहाँ पर जब एप्लीकेशन इंस्टॉल करने जाते हो तो वहाँ पर अननोन सोर्सेज की एक परमिशन आपको आती है। आप उसको ऑन तो कर देते हो लेकिन दोबारा से उसको बंद नहीं करते हो, मतलब उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए दोबारा तो दोबारा से उसको बंद नहीं करते, लेकिन आपको जाके अननोन सोर्सेज की जो जो परमिशन जिस भी एप्लीकेशन के लिए परमिशन दे रखी है उसको आपको बंद करना है, खास करके ब्राउज़र्स के लिए। किसी भी ब्राउज़र्स को आपको ये परमिशन देनी नहीं है। हाँ, अगर आप कोई एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हो, आपको पता है कि हाँ आपने ये ट्रस्टेड सोर्स से ही डाउनलोड करी है, तो एक टाइम के लिए आप परमिशन दे देते हो, बाद में उसको आपको बंद कर देना है, ताकि आप कोई साइट या कुछ भी विजिट करो तो आ, कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड ना हो, है ना। मैं एंड में बताऊंगा इस साइट वाला क्या खेले वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अननोन सोर्सेज आपको याद से जो है बंद कर लेना है। तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट चीज़ है ऐप का इंस्टॉल होना, ठीक है। अब ट्रस्टेड सोर्स से हमने ऐप इंस्टॉल कर ली, अब उसके आगे की प्रोसीजर ये है कि आपको परमिशन चेक करनी है। ऐप तो इंस्टॉल हो जाती है, कई बार ऐसा भी होता है कि मतलब ट्रस्टेड सोर्सेज पे भी जो है एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाती है, तो उसकी परमिशन आपको चेक करनी है कि कौन सा एप्लीकेशन किस किस चीज़ की परमिशन लेता है। कई बार हमने वीडियोस में कहा है अपने एप्लीकेशन को अलाउ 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 पे क्लिक नहीं करना है, आपको ये पढ़ना है कि वो किस चीज़ की परमिशन ले रहा है, है ना। आजकल जो है प्रीसाइज आता है, मतलब वन टाइम आता है, वो सारी चीज़ें आती है। तो अगर आपको वन टाइम के लिए यूज़ करना है तो वन टाइम के लिए परमिशन दो, है ना। तो ये चेक करना है कि एप्लीकेशन किस चीज़ की परमिशन ले रहा है, पहले आपको वो चेक करना है और फिर उसके बाद उसको परमिशन देनी है। जब जो जो चीज़ों की उसको परमिशन लगने वाली है उन्हीं चीज़ों की उसको परमिशन दी जाए। मान लीजिए कॉन्टैक्ट की कॉन्टैक्ट की कोई एप्लीकेशन है तो उसको कॉन्टैक्ट की परमिशन दे दी जाए, है ना। तो वो अगर कैमरा की परमिशन ले तो उसकी क्या ही ज़रूरत है, है ना। तो आपको इन इन सब चीज़ों का ज़रूर ध्यान देना है कि अगर कोई एप्लीकेशन है उसका काम क्या है और उसको अपने फ़ोन में काम करने के लिए, रन करने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है, उन्हीं चीज़ों की आपको परमिशन देनी है। तो ये परमिशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, उस चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान देना है। अब परमिशन के बाद आता है कि आप अपने फ़ोन में पासवर्ड, बहुत सारे लोग क्या करते हैं पासवर्ड भूल जाते हैं करके अपने फ़ोन में या कहीं पर भी पासवर्ड लिख के जो है सेव करके रख लेते हैं। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि पासवर्ड जनरली क्या होते हैं, मतलब स्पेशल कैरेक्टर होते हैं, नंबर्स होते हैं और फिर उसके बाद कोई कैप्स कैरेक्टर होता है, तो कहीं से भी कोई भी इसको पहचान सकता है कि हाँ भाई ये पासवर्ड ही है, है ना। और ऊपर से कुछ लोग क्या करते हैं पासवर्ड बना के, मतलब नोटपैड में भी लिखेंगे तो माय पासवर्ड, भाई जीमेल पासवर्ड, अकाउंट पासवर्ड, मतलब फ़ोन पे पासवर्ड, ये पासवर्ड वो पासवर्ड, मतलब कैटेगरी बना के रखते हैं। पासवर्ड कभी भी या तो अपने माइंड में रखो या तो कहीं भाई मतलब आप अगर आप visually impaired हो तो ब्रेल में कहीं पे लिख के रखो, कहीं पर भी रखो, लेकिन Android phone में आपको अपने किसी भी तरह के पासवर्ड नहीं रखने। या फिर आप सेव बाय गूगल आता है तो उसको भी ना करें, मैं प्रेफर नहीं करता सेव बाय गूगल करने के लिए, जो कई बार गूगल आपसे पूछता है, क्रोम पूछता है पासवर्ड सेव टू गूगल, वहाँ पे भी नॉट नाउ ही करें आप। आपके पासवर्ड या तो आपके माइंड में होने चाहिए या तो फिर आपके जो पासवर्ड्स है वो जो है कहीं और आप लिखे लिख के रखो, फ़ोन में नहीं। फ़ोन में आपको किसी भी तरह के जो है पासवर्ड आपको नहीं रखने हैं। दूसरी चीज़, <clears throat> आप जो पासवर्ड कहीं भी मतलब अगर आप भूल जाते हो, मान लीजिए पासवर्ड आप रख नहीं पा रहे हो, तो आप फॉरगॉट कर सकते हो। पासवर्ड जहाँ पर भी आप अकाउंट बना रहे हो तो फॉरगॉट करने के लिए आपको ऑप्शंस मिल जाए, इस तरह से आप अकाउंट बनाओ। जैसे आपने गूगल अकाउंट बना दिया तो recovery mobile number, recovery email ID वो आप वहाँ पर रखो, ताकि आपका पासवर्ड जब चाहो आप फॉरगॉट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। अगर आप पासवर्ड भूल भी जाते हो तो फॉरगॉट कर सकते हो, इस तरह से। और आपको अगर ऐसा लगता है कि आपका फ़ोन बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं या फिर आ, मतलब आप अपना फ़ोन किसी को भी देते हो, तो आपको time to time password change करना है। अगर आपको लगता है कि नहीं आपको नीड है पासवर्ड चेंज करने की, तो पंद्रह दिन में बीस दिन में आप अपना पासवर्ड चेंज करो, ठीक है। आप अपना पासवर्ड चेंज करो, कोई इशू नहीं है। अगर आपको पासवर्ड याद रहते हैं तो चेंज करो या तो फॉरवर्ड करो।
तो ये चीज़ है। अब पासवर्ड के बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आती है भाई, अपने फ़ोन को अगर सेफ रखना है तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, फ्री वाले वाईफाई यूज़ कर लेते हैं। मतलब पब्लिक प्लेस में आप लोगों को फ्री वाले वाईफाई तो मिल जाते हैं। अब फ्री वाले वाईफाई में कई बार कई सारे जो है इश्यूज होते हैं, जैसे आपका आईपी एड्रेस है, आपका डेटा है, कई सारा जो है डेटा जा सकता है। तो बचे फ्री वाईफाई लेने से जो है बचे, क्योंकि अब बहुत सारा डेटा मिलता है यार, जियो इतना डेटा देता है, एयरटेल इतना डेटा देता है, तो बहुत सारे लोग फ्री वाईफाई के लिए जाते हैं। तो फ्री वाईफाई बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है पब्लिक प्लेस में। अगर आपको लगता है कि आपका फ़ोन जो है आपको सिक्योर रखना है या फिर आ, मतलब कोई ऐसे इश्यूज़ नहीं आने चाहिए, तो आपको अपना फ़ोन को, आपका डेटा कहीं आपको देना नहीं है, तो फ्री का जो वाईफाई है वो यूज़ नहीं करना है। उसके बाद आप अपने फ़ोन का ब्लूटूथ, जी हाँ दोस्तों, ब्लूटूथ काम हो जाने पर बंद ज़रूर करें। बहुत सारे लोग क्या करते हैं भाई, मतलब अपने हेडसेट, मतलब जो आपका नेक बैंड है या ब्लूटूथ है उसको बस ऑन करते से ही कनेक्ट हो जाए करके ब्लूटूथ चालू ही रखते हैं। उससे दो चीज़ें होती है, एक तो आपकी बैटरी जो है ज़्यादा खर्च होती है, ज़्यादा जो है ड्रेन होती है ब्लूटूथ ऑन रहने से, और दूसरी चीज़ आपका जो ब्लूटूथ है वो ऑन होने से कुछ भी आपके फ़ोन में आ सकता है, है ना, कुछ भी आपके फ़ोन में आ सकता है। अगर गलती से भी आपने परमिशन दे दिया, यस कर दिया, कुछ भी कर दिया, स्वाइप करते करते तो कुछ भी आपके फ़ोन में आ सकता है। इसीलिए ब्लूटूथ हमेशा आपको बंद करके रखना है, आपका काम नहीं होने पर ब्लूटूथ आपको बंद करके ही रखना है अपने फ़ोन का। इस चीज़ का सबसे इम्पोर्टेंट आपको ध्यान देना है। अब यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आती है साइट्स के बारे में। जैसे दोस्तों बहुत सारे लोग क्या करते हैं, साइट यूज़ करते हैं, ब्राउज़र से साइट को एक्सप्लोर करते हैं, गूगल से साइट को सर्च करते हैं। तो आप जब गूगल से किसी भी साइट को सर्च करते हो, किसी भी साइट को ओपन करते हो, तो वहाँ पर same to same similar sites भी होती है। मान लीजिए tech assistant for blind dot com आप ओपन कर रहे हो, है ना, या फिर कोई भी I R C T C की साइट आप ओपन कर रहे हो, तो आपको ये देख लेना है कि वो साइट जो है वो ट्रस्टेड है या नहीं, है ना। अब, अब मान लीजिए आपने WhatsApp डॉट कॉम खोल लिया, अब WhatsApp डॉट कॉम खोल लिया तो उसमें आ, मतलब ये एक एग्जांपल दे रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। तो बिल्कुल same to same size, same to same site भी होती है, सेम टू सेम पेजेस भी होते हैं, लेकिन वो ऑफिशियल नहीं होती। तो ये ज़रूर आपको चेक करना है, अगर आप कोई साइट जो है एक्सप्लोर कर रहे हो तो आपको ज़रूर चेक करना है। दूसरी चीज़, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा, अननोन सोर्सेज वाली परमिशन किसी भी ब्राउज़र को नहीं देनी है। और वो जो साइट है तो आपको साइट सेटिंग में जाके जो भी सिक्योरिटी वाली चीज़ें हैं वो आपको ज़रूर जो है डेफिनेटली जो है आपको चेक करनी है, ताकि आप जो है किसी भी साइट को ओपन करो तो आपकी कोई परमिशन या कोई डेटा वहाँ पर लीक ना हो, कोई ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन इंस्टॉल ना हो, है ना, कोई भी चीज़ें जो है जो है आपके फ़ोन में जो है ना आए। तो ये चीज़ें आपको ज़रूर, इन सब चीज़ों पर ज़रूर ध्यान देना है, क्योंकि साइट्स बहुत ज़्यादा लोग एक्सप्लोर करते हैं, तो वहाँ पर आपको सेफली जो है ब्राउजिंग करना है ताकि आप किसी भी चीज़ की परमिशन ना दो और आपका जो काम भी हो जाए। और ये देखना है सबसे पहले कि ट्रस्टेड जो है साइट्स हो। अब यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट सी चीज़ जो कि थोड़ा सा टॉपिक से हट के है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा आप लोगों को कि अगर आप गूगल सर्च करते हो, गूगल सर्च करते हो, मान लीजिए कोई नंबर सर्च करते हो, ठीक है, नंबर के बारे में ही खास करके कहूँगा, मान लीजिए आपने फ़ोन पे कस्टमर नंबर सर्च कर लिया, वही फ़ोन पे कस्टमर केयर नंबर सर्च कर लिया, वहाँ पे आपको नंबर मिल जाता है। तो पहले आप ये चेक करो कि वो जो नंबर है फ़ोन पे का हो सकता है या नहीं हो सकता। अगर फ़ोन पे का है तो उसको कॉल कर दिया और वहाँ पर जो है आपसे बात की जा रही है, आपके बारे में डिटेल पूछी जा रही है, तो वो डिटेल आपको देनी नहीं है। हालांकि ये इस टॉपिक से थोड़ा सा हटके है, लेकिन ये बताना ज़रूरी है आप लोगों को कि आप अगर किसी भी सोर्स से अगर कोई भी नंबर ढूंढ रहे हो तो ट्रस्टेड सोर्स से ही नंबर लो। जैसे फ़ोन पे का नंबर चाहिए तो उनके ऑफिशियल साइट से या उनके ऑफिशियल डेस्क से ही जो है आप नंबर लो। गूगल से सही नंबर भी मिलते हैं, गूगल सही नंबर भी देता है और गलत नंबर भी देता है। आजकल यहाँ पर गूगल में कई सारे गलत नंबर भी होते हैं और जिससे जो है फ्रॉड होने की जो है संभावना है, वो अगले किसी वीडियो में बताएंगे हम। एक किस्सा जो हमारे पास आया था वो हम आपको जो है किसी अगले वीडियो में बताएंगे। लेकिन आप जब गूगल से कोई भी नंबर सर्च करते हो तो पहले तो आपको ये चेक करना है कि आ, क्या वो नंबर सही है, और दूसरी चीज़ अपनी डिटेल, जैसे डेबिट कार्ड डिटेल, अपना नाम, आधार कार्ड नंबर, ये वो सब नहीं देनी। फ़ोन पे तो बिल्कुल भी नहीं देनी कोई भी डिटेल। अगर आप सामने से फ़ोन कर रहे हो या आपको किसी का फ़ोन आ रहा है, अननोन व्यक्ति जिसको आप जानते नहीं हो, फिर वो बोले मैं बैंक से हूँ, यहाँ से हूँ, वहाँ से हूँ, कहीं से भी हो, आपका कोई भी डिटेल, कोई भी डिटेल आपसे जुड़ी हुई नहीं देनी है। सामने सामने बुलाओ, सामने सामने आप खुद जाके करो। फ़ोन पे तो कोई भी डिटेल जब तक आप बंदे को जानते नहीं हो तब तक अपनी डिटेल बिल्कुल भी आपको नहीं देनी है। तो दोस्तों ये थी कुछ इंपॉर्टेंट सी चीज़ें आपके डिवाइस को सेफ रखने के लिए, सिक्योर रखने के लिए और जो है मालवेयर से जो है बचने के लिए, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें हमने बता दी। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट बात थी जिसके लिए आप सभी लोग रुके हुए हो, वो सबसे इम्पोर्टेंट बात दोस्तों ये है कि हमने कई सारे ऐसे वीडियोस बनाए, कई सारे, कई बार इस टॉपिक्स पर हमने बोला, फिर भी लोगों की कंप्लेंट इस बार आती है, इस चीज़ के बारे में आती है कि मुझे लगता है मेरा डिवाइस हैक हो गया, या फिर मुझे लगता है कोई एप्लीकेशन मेरे फ़ोन में ऐसा इंस्टॉल हो गया कि मेरा फ़ोन में प्रॉब्लम है, मतलब ऐसे ऐसे सवाल आते हैं। तो ये क्यों आते हैं? क्योंकि उन तक ये वीडियोस पहुंच नहीं पाती है। तो दोस्तों ये जो वीडियोस होती है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। Text to speech, talk back, screen reader, हज़ारों में व्यूज़ आ जाते हैं यार। और ये जो वीडियोस होती है इनमें व्यूज़ नहीं आते। क्यों? क्योंकि लोग कहते तो हैं सेफ़ है, सेफ़ रहना है, कैसे करें क्या करें, लेकिन उनको ऐसी वीडियो देखनी नहीं है। तो इसलिए आप लोगों को ये वीडियो शेयर करनी है, जिनको इन चीज़ की ज़रूरत है उन तक ये वीडियो शेयर करनी है। तो आज खास करके हमारा ध्यान शेयर बटन पे रहेगा। तो हमने कई बार कहा है जनता में पावर है, तो आज जनता की पावर देखनी है। शेयर बटन पे क्लिक ज़रूर करें और वीडियो को सभी के साथ शेयर ज़रूर करें। देखते हैं आज हमारी ऑडियंस किस तरह से जो है शेयर बटन का यूज़ करके वीडियो को शेयर करती है, क्योंकि ये वीडियो सब तक पहुंचनी चाहिए, इसीलिए शेयर बटन का यूज़ करो, वीडियो को सभी के साथ शेयर करो और ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करता हूँ जनता आज अपनी पावर ज़रूर दिखाएगी, वीडियो को सभी के साथ शेयर करेगी। मैं मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।